तो दोस्तों, आज का मुकाबला, शनिवार का जो दूसरा मुकाबला था, ये Sharjah Warriors और अबू धाबी नाइट राइडर्स के बीच में हुआ और यहां पर अबू धाबी नाइट राइडर्स ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया।
जी।
दोनों ही टीमों के प्लेइंग 11 की तरफ हम सबसे पहले नजर डालेंगे, क्योंकि ये Sharjah Warriors के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट सा ये मोमेंट था। Lot of changes in the Sharjah Warriors team.
जी हाँ, हमने डेविड मलान को भी देखा, एविन लुइस, मोइन अली जो लास्ट टाइम उन्होंने कैप्टनसी की उन्हें ही बाहर बिठा के मोइन अली ने अपनी वापसी की। मार्कस स्टोइनिस कहीं ना कहीं जो उम्दा प्रदर्शन करते ही जाते हर मैच में, कहीं आज थोड़ी सी निराश हुई परफॉर्मेंस दिखाई दी। क्रिस बेंजामिन, मोहम्मद नबी जो खुद एक बढ़िया खिलाड़ी है, वो भी काफ़ी डिसअपॉइंटिंग रहे हैं। उनके जब बल्लेबाजी के मौके आए थे, क्रिस वोक्स, Junaid Siddique, काफ़ी बॉलर जो है उन्हें ऑब्वियसली कहीं ना कहीं ये लगा था अगर हमने इसे 150 बना के भी छोड़ा होता तो हमें विक्ट्री मिलने की चांस भी होती यहाँ पे।
Yeah, they were back in the squad. Right, but the Knight Riders made a couple of changes. They had a corner
Esther यूजन।
Esterhuizen, Connor Esterhuizen, and that was the match summary. Sharjah Warriors ने सबसे पहले बल्लेबाजी की, टॉस हारने के बाद 130 रन बनाए 9 विकेट के नुकसान पर। कैडमोर के 46 रन, बेंजामिन के 24 रन not out, and में उसकी वजह से वो 130 तक पहुंचे। बट मतिउल्लाह के 2 विकेट, हुसैन, माशन दलांज और साबिर अली का एक एक विकेट। और अबू धाबी नाइट राइडर्स जब बल्लेबाजी करना है तो 86 रन की पहले विकेट की पार्टनरशिप हुई उनकी।
जी हाँ।
And Joe Clarke with a lovely half century, he made that half century in just 23 deliveries and then took some time, but 133 run 5 wicket के नुकसान पर। जो क्लार्क की अगर बात करें तो 7 चौके और 2 छक्के लगाए। 70%, almost 69% of his runs came on the off side और 2 बड़े छक्के, एक लॉन्ग ऑफ के ऊपर और एक मिड विकेट और लॉन्ग ऑन के बीच में आया। तो ये एक काफ़ी अच्छी उनकी पारी रही।
जी।
लेकिन अगर देखें तो गेंदबाजी पर अगर थोड़ा सा हम नजर डालें तो बात समझ में आती है कि Sharjah Warriors की तरफ से ज़्यादा कुछ हुआ नहीं। Jawadullah picked up 3 wickets.
जी हाँ, और जहाँ पे Sharjah Warriors must have sniffed a slight victory यहाँ पे, क्योंकि अबू धाबी नाइट राइडर्स इतनी आसान तरीके से हर एक जो रन है वो अर्न करके उन्होंने ये मैच जीता है, तो कहीं ना कहीं उन्हें लगेगा कि हाँ हमने जीत तो हासिल की है, लेकिन भैया उनके लिए बहुत ही मेहनत करनी पड़ी हमें।
बिल्कुल, स्टॉइनिस की बात करें तो बहुत बढ़िया गेंदबाजी हुई, 4 ओवर 21 रन 1 विकेट और 1 विकेट नवीन उल हक ने निकाला। लेकिन आखिरकार अबू धाबी नाइट राइडर्स को रोक नहीं पाए Sharjah Warriors के गेंदबाज और 5 विकेटों से जीत दर्ज की। The first victory for Abu Dhabi Knight Riders in the ILT20। तो ये था Sharjah Warriors की गेंदबाजी का विश्लेषण। और यहां हम देखेंगे तो अब business end of the tournament आ चुका है, सिर्फ कुछ मुकाबले बाकी रह गए हैं जिसमें अबू धाबी नाइट राइडर्स ने अपने सारे मुकाबले खेल लिए हैं, Desert Vipers ने भी अपने सारे मुकाबले खेल लिए हैं। अब नंबर 4 की पोजीशन के लिए यहां पर बनीशा फाइट होगी Sharjah Warriors और dubai कैपिटल्स के बीच में।
जी, और dubai कैपिटल्स के बीच में। और dubai कैपिटल्स कहीं ना कहीं उनको ये पता भी चल गया कि Sharjah Warriors एक हार चुकी है, जो अगली मैच है वो हमारे बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर हमने वो इम्पोर्टेंट विन ला लिया, 2 पॉइंट्स कमा दिया, हमारा रन रेट जो नेगेटिव में है वो पॉजिटिव में कन्वर्ट कर दिया, तो शायद हम वो नंबर 4 स्पॉट हासिल कर भी सकते हैं।
बिल्कुल, 3 टीमें क्वालिफाई कर चुकी है, बस इंतजार है एक और टीम का, और ये हमें आने वाले मुकाबलों में पता चल जाएगा। It is eliminator before the eliminator, ऐसा हम कह सकते हैं। तो कल का मुकाबला क्या होगा? आज का मुकाबला तो Abu Dhabi Knight Riders ने जीत लिया है, लेकिन कल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुकाबला होगा, super Sunday, and that will be between Dubai Capitals and MI Emirates. अगर dubai ये मुकाबला हार जाते हैं then it is go back home for them, but अगर कल वो मुकाबला जीत जाते हैं तो पूरा का पूरा दबाव Sharjah Warriors पे आ जाएगा।
yes, पे ही होगा। जी हाँ,
So that is the situation in ILT20. कल मैच नंबर 29 होगा dubai international स्टेडियम से, और यहां पर अगर देखें तो बहुत ही शानदार सिचुएशन। और एक और मुकाबला जो है आने वाले दिनों में वो होगा मैच नंबर 30 शारजा के मैदान से, और ये ऑफ कोर्स होगा Sharjah Warriors और Gulf Giants के बीच में। तो it's a virtual eliminator for both teams,
kind of an eliminator before an eliminator as हमने देखा। और जहाँ पे मोस्ट इम्पॉर्टेंटली वो चौथा स्पॉट कौन लेगा हमें आखिरी दिनों में पता ही चलेगा। हमें पता है कि फर्स्ट जो टॉप 3 स्पॉट्स है हासिल कर चुके हैं उन्होंने, तो वो चौथा स्पॉट कौन होगा हमें आगे के दिनों में दिखाई देगा।
only on Digital 2 Sports. इसलिए दोस्तों Digital 2 Sports को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, यूट्यूब पर फॉलो करें। हम सारे देखो सारे प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद हैं, इंस्टाग्राम हो, ट्विटर हो या फेसबुक हो। Manisha, thank you so much for being a part of the broadcast today.
ji,
दोस्तों हम फिर एक बार आपसे मिलेंगे ऑन this platform जो है आपका मंच, cricket का मंच।
प्लेजर।
See you, thank you very much for being a part of this.